जै जै श्री राम जै जै हनुमान भक्त जनों तुलसी दास जी द्वारा रचित श्री राम चरित मानस में सबसे सुन्दर पसंग आता है सुन्दर कानड का जी हां यह सुन्दर कानड परम राम भक्त श्री हनुमान जी की अनेक अनेक लीलाओं का वर्णन करता है कहते हैं सुन्दर कांड को पढ़ने, सुनने एवं गाने से भक्तों को कूरी रामायन पढ़ने का शुब फल प्राप्त होता है तथा साथ ही साथ हनुमान जी और प्रहुश्री राम जी की क्रिपाएं प्राप्त होती तो आईए पवित्र पावन सुंदर कांड का संगीत मैश्रमन इस सरलवाणी में सुनते हैं एक बार फिर मेरे साथ बोलिये बोलिये भगवान श्री राम चंदर जी महराज की बुली श्री हनुमान जी महराज की रामायन में सबसे सुंदर रामायन में सबसे सुंदर भगतों सुंदर कांड है श्री हन्मत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुंदर श्री हन्मत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुंदर मा सीता को खोचते खोचते श्री हनुमान जी अंगत जाम्मत जी और अन्यवीर सागर तक पर आ पहुँचे हैं जाम्मत के याद बिलाने पर श्री हनुमान जी को उनका बल याद आ जाता है और वे प्रभुराम जी की मुद्रिका को मुख में डालकर पवनवेक से उड़कर सागर पार करने को निकल पड़ते हैं मार्ण में उन्हें सुरसा नामक राक्षऽी मिलती है जिसे देवताओं ने आहार का वरदान दिया हुआ है देवताओं के वर्दान का मान रखते हुई श्री हनुमान जी उसके पेट में से होकर निकल आते हैं सुरसा उनकी चतुराई से अतिप्रसन्न होती है और उन्हें विजय होने का आशिरवाद देती है उड़ते उड़ते अनुमान जी लंका नगरिया पहुचते हैं कि क्या देखते हैं द्वार पर लंकिनी पहरा दे रही है श्री हनुमान जी जियों ही लग रूप बना कर भीतर प्रवेश करने लगते हैं कि लंकिनी उनका मार्ग रोपकर उनसे युद्ध करने लगती है मारी लात मुस्ठिका की मारी लंकी निधरा पे गिर आई जाओ राम के काज कराओ हनुमत से वो बत लाई हनुमान के हाथों मर की मुक्ती उसने पाई है लंका भी तर हनुमत आए अखियां फिर चोंदाई है सिया मा का पता न पाए सिया मा का पता न पाए तैरत में हनुमान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये कुणगान है करता ये कुणगान है लामायन में समसे सुंदर भगतो सुंदर कान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये कुणगान है करता ये कुणगान है रामायन में सबसे सुन दे लंका में घूमते घूमते अचानक उन्हें श्री राम नाम अंकित एक खुटिया दिखती सत्य जानने हे तूँ वे ब्रहमन का रूप बना खुटिया में जाते हैं तो वहाँ पर पापी रामन का श्री राम का परमभक भाई विभीशन को पाते हैं दोनों में मैत्री हो जाती है और वही से हनुमान जी को मा सिया का पता प्राफ्त होता है अशोग बाटिका में पहुँचकर श्री हनुमान जी मा सिया को प्रभू की मुंत्री का देकर उनका संदेश देते हैं और मा सिता से वादसल्य और धेर सारे वरदान प्राप्त करते हैं मा सिता की अनुमती लेकर वो बग्या से फल तोड़ कर खाने लगते हैं जिससे उनका राक्षसों से भैंकर युद्ध हो जाता है जिसमें रावन का पुत्र अक्षय कुमार भी उनके हाथों मारा जाता है अब रावन का परम प्रतापी पुत्र मेगनाद उन्हें पकड़ कर अपने पिता रावन के पास ले जाता है शीता मा को वापस कर दो हनुमत ये समझाते हैं सुनी बात हनुमत की रावन क्रोध में आ जाते हैं केल पोरी पट बांध पुनी फिर पूँछ में आगती लगवाए हनुमत ने भी राम बोल के सारी लंका जलवाई गूंज रहा लंका में देखो हाँ गूंज रहा लंका में देखो भगतों जै श्री राम है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दल तो सुन्दर खाल है श्रीहन मत के लीला आउंता करता ये कुण घाल है रामायन में सबसे सुन्दल श्री हनुमान जी ने जै जै श्री राम का उधोश करते हुए सारी लंका को अपनी जलती हुई पूँच से जला दिया इधर हनुमान जी जै श्री राम बोलते जाते उधर लंका में हाहा कार मचता जाता एक विवीशन की कुटिया को छोड सारी लंका जल कर राख बना दी समुद्र में अपनी पूँच की आग बुझा कर हनुमान जी मा सिया के सन मुख फिर आते हैं और निशानी स्वरूद उनकी चूडा मनी लेकर जैश्री राम का उध्धोष करते हुए रामा दल में लोट आते हैं प्रभू श्री राम सीता का संदेश प्राप्त करते हैं तो हनुमान को रिदे से लगा लेते हैं और उन्हें भरत समान भाई बताते हैं, अब प्रभु की सेना सागर तट पर आप पहुची है तीन दिनों तक करी तफस्या, फिर भी सागर ना माना शिरी रामने अगनिवान फिर अपने धनुश पर खाताना शमा मांगली सागर ने और ये उपाय थे बतलाएं, नल और नील के हाथों सागर परसे तू को बंधवाएं, शिला तेर गई सागर में शिला तेर गई सागर में जिस पर तो लिखा श्री राम है, श्री हनमत की लीला उटा करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर तो सुन्दर कान है श्री हनमत की लीला उटा करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर सागर पर सेतु बांध, राम सेना लंका तटपरा पहुँची रामन का भाई विबीशन तो पहले ही रामा दल में सम्मिलित हो चुका था आज रामन सेना का संचालन मेगनात कर रहा है और इधर राम सेना का नेत्रत्व लक्ष्मन जी कर रहे है दोनों योधाओं में घंगोर भयंकर युद्ध हुआ कि तभी मेगनात ने शक्ति प्रहार से लक्ष्मन जी को मुर्चित कर दिया विबीशन के कहने पर लंका नगरी से श्री हनुमान जी वैद्य सुशेण को लियाए वैद्य जी के बताय नुसार श्री हनुमान जी पवन वेख से उड़कर हिमालय परवत स्रंखला से संजीवन भूटी वाला द्रोना गिरी परवती उठालाए संजीवन ग्रहन करते ही लक्ष्मन जी जीवित हो उठे और पूरे रामा दल में जै श्री राम और जै हनुमान जी की जैकार होने लगी बूटी वाला परवत लाए प्राण लखन के राखे थे राम काज करने में हनुमत भगतों सबसे आगे थे भरत समान बताए राम जी उनको हिर्द लगाए थे प्रेम के आँसू भक्त और भगवान के आँसों आए थे राम चरण में बैठ गए थे राम चरण में बैठ गए थे बगतों फिर हनुमान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर है रावन और राम जी के बीच घंगोर युद्ध हुआ भकतों और रावन का अंकर प्रभूश्री राम जी ने मा जानकी को उनकी कैद से छुड़ाया और भाता लक्षमन अपनी पत्नी सीता और अनेकानेक योधाओं के साथ पुश्पक विमान चड़कर अयोध्या आ गये भाई भरत ने विधी विधान से राम जी का राज तिलक करवाया अयोध्या नगरी ने दीप जलाकर सारे नगर में दीपावली मनाई देश देश आंतर के राजाओं ने राम जी और सीता जी को अनमोल उपहार दिये विभीषण ने भी अनमोल रतनों की माला मा सीता को भेट स्वरूर दी जो मा सीता जी ने हनुमत के कले में पहना दी और हनुमत को देखो माला का एक-एक मन का तोड़ता जाता है और उसे भेटता जाता है विभीषण के पूछने पर हनुमान जी कहते हैं कि जिस माला में श्री राम नहीं वो माला भला मेरे किस काम की है क्रोधवे विभीषण के ताना देने पर हनुमान जी क्या करते हैं आईए सुनाता हूँ लंका पती ने हसी उळाई आखों आसु भर आई सीना चीर के राम सिया का दर्शन सब को करवाई राम नाम का चंदन अपने कन मन पे सब रंग डाला राम भक्त कोई हुआ न होगा हनुमत तुम सामत वाला जिसकी श्वास श्वास में भक्तों पस्ते प्रभु श्री राम है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दक तो सुन्दर कान है शीहन्मत की लीलाओं का करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दक